कहानी मैं सुना देता हूँ। थर्ड ईयर में मैं था कॉलेज में, तो ऐसे मैं कॉलेज से घर आ रहा था, मतलब घर से कॉलेज वापस जा रहा था, तो ट्रेन में मुझे कोई पसंद आ गया, ऐसे करके ट्रेन में कोई पसंद आ गया, तो अब आ गया पसंद, हो गया, मतलब love of first sight type something like that. तो अब क्या हुआ कि मतलब शरीफ था मैं, हमेशा ही से शरीफ रहा हूँ, हिम्मत तो थी नहीं कि मैं कुछ बोल पाऊँ। तो अब ट्रेन में ये वाकया हुआ, लाइफ में पहला इवेंट था और भूचाल सा आ गया टाइप से, लेकिन अब हिम्मत तो थी नहीं कि मैं कुछ कर पाऊँगा। तो ठीक है, अब ट्रेन चल रही है, चल रही है, चल रही है, ऐसे ही चलता रहा और इसमें टाइम बीतता रहा। अब मैं सोच रहा हूँ क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, और मैं कुछ कर नहीं पाया और फाइनली मेरा डेस्टिनेशन आ गया और मैं वापस कॉलेज आ गया। उसमें एक इवेंट बीच में हुआ कि मैंने इतनी हिम्मत जुटाई थी कि मैंने अपना, मुझे ऐसा लगा था कि ये जो मेरे अंदर फीलिंग आ रही है वो सामने वाले के पास भी है, मतलब ऐसा कुछ मुझे ऐसा लगा था उस समय। तो फिर मैंने क्या किया कि अब बात तो मैं कर नहीं सकता था कि मैं क्या करूँ, कैसे बोलूँ, अपनी फीलिंग्स को कैसे शेयर करूँ। तो मैंने हिम्मत जुटाई और वहाँ पे अपना हॉस्टल का एड्रेस कॉलेज में और हॉस्टल का फ़ोन नंबर, क्योंकि उस समय मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करता था, तो मैंने दे दिया था। और उसके बाद मैंने हॉस्टल का फ़ोन नंबर और मेल आईडी मेरा और मतलब इस तरह का जो भी इंफॉर्मेशन थी वो मैंने एक स्लिप पे रखी और उतरते समय मैंने उसकी सीट पे उसको छोड़ दिया, छुपा के मैंने छोड़ दिया और मैं वापस आ गया। और उसके बाद अब मुझको ऐसा था कि हाँ मैं वापस आ गया हूँ और अब वो उस रिप्लाई आएगा मुझे। मैं बहुत खुश था, मेरी लाइफ में पहली बार ये इवेंट हुआ और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड, मतलब दुनिया में उस समय सबसे ज़्यादा खुश खुशी का पल था वो मेरा। तो ऐसा हुआ, अब मैं वापस आ गया कॉलेज में। अब मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि हाँ उसका फ़ोन आएगा या मेल आएगा या लेटर आएगा, वो नहीं आया। एक दिन बीता, दो दिन बीता, तीन दिन बीता, चार दिन बीता, आया ही नहीं, आया ही नहीं। तो जब चार पाँच दिन बीत गए, मतलब उस समय मेरी स्थिति एकदम देवदास वाली हो चुकी थी। जब चार पाँच दिन बीत गए तो मुझे लगा कि यार लगता है शायद मैंने अपने एफर्ट में कुछ कमी ला दी। एफर्ट में कमी ला दी कहने का मतलब ये कि जो मैंने स्लिप में ये सब चीजें लिखी थी वो इतनी ज्यादा छुपा के मैंने रखी, मुझे ऐसा एहसास हुआ कि शायद उसको खुद को ही नहीं पता लगा कि मैंने ऐसा कुछ किया है, या ऐसा एहसास मुझको हुआ। तो अब ये भावना जब मेरे मन में आई तो ये मेरे लिए बहुत ज्यादा पेनफुल है। मतलब कहते हैं ना कि आप अपने किसी भी काम में, कोई भी टास्क जिंदगी में कोई सा भी टास्क हो, अपनी तरफ से आपको फुल पोटेंशियल लगाना होता है। उसके बाद अगर रिजल्ट नेगेटिव भी आता है तो आपको उतना अफसोस नहीं होगा। अगर आपने अपनी तरफ से फुल पोटेंशियल नहीं लगाया और आपका रिजल्ट नेगेटिव हो गया, अगर आपका रिजल्ट नेगेटिव हो गया तो बाद में आपको ये गिल्ट बहुत रहेगा कि अगर आपने थोड़ी और कोशिश की होती तो शायद आप भी कर लेते। तो वो भावना मेरे अंदर आई थी और इसकी वजह से मैं उस समय तो ऑलरेडी मेरा कॉलेज टाइम बहुत गंदा चल ही रहा था और उस समय ये सब चीजें इवेंट्स हुए तो उसने मुझको और ज्यादा हिला के रख दिया, मतलब बहुत गंदी वाली स्थिति में मैं आ गया था।
तो उस समय मैंने क्या कदम उठाया आपको बताता हूँ। हमने हमारे फ्रेंड्स थे कॉलेज वाले, तो उन लोगों ने मुझको किसी तरह से समझाया समझाया और हम लोगों ने प्लान किया कि ऐसा करते उसको ढूँढने चलते हैं। उसको ढूँढने जाने का हमने प्लान किया। तो आइडिया ये था कि जिस ट्रेन से हम लोग आते हैं वो ट्रेन मैं हरिद्वार में उतरता था और हरिद्वार से रुड़की आना होता था हमारा। और वो जो जिसको देख के मैं पागल <laughs> हुआ था तो वो लोग हरिद्वार में नहीं उतरे थे, इसका मतलब वो लोग हरिद्वार में नहीं रहते। हम मुझे उसके बारे में जो पता था वो मैं बता रहा हूँ। हरिद्वार में वो नहीं रहते। और उसके बाद वो ट्रेन उसके आगे एक अगला स्टॉपेज है, जाती है, वो देहरादून था। तो अगर वो हरिद्वार में नहीं उतरे और वो ट्रेन आखिरी स्टॉपेज देहरादून जाती है तो इससे कंक्लूड होता है कि वो लोग देहरादून में कहीं पे पाए जाते होंगे। <laughs> तो इससे तो मुझको ये पता लग गया कि वो देहरादून में कहीं होंगे। तो हमने प्लान किया कि हम उसको देहरादून में ढूँढने जाएँगे। बिना नाम पता एक्स वाई जेड कुछ नहीं पता था और मैंने अपनी लाइफ में इतना बड़ा कदम उठा लिया कि हम उसको ढूँढने जाएँगे। और ये जब इवेंट मैंने किया तो ये लगभग उस इवेंट से दस दिन बाद का इवेंट है। और हमने प्लान कुछ ऐसे किया था कि प्लानिंग इस तरह की थी कि दिखने में तो पढ़ने लिखने वाली थी तो किसी इंजीनियरिंग कॉलेज की स्टूडेंट होगी या किसी मेडिकल कॉलेज की स्टूडेंट होगी, समथिंग लाइक that. तो हमने एक देहरादून के कॉलेजेस को शॉर्टलिस्ट किया, इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा है, मेडिकल कॉलेज कौन सा है और कोई सा कॉलेज कौन सा है, ऐसे प्लान करके हम पहुँच गए और पहुँच गए। फिर उसके बाद प्लानिंग ये थी कि हम कॉलेज के गेट पे खड़े रहेंगे और आगे आने जाने वाले लोगों को देखेंगे और वो दिख जाएगी और फिर बात कर लेंगे। ये प्लान था हमारा और इस प्लान के साथ हम वहाँ पे पहुँच गए। और जब हम वहाँ पर पहुँचे तो मतलब देहरादून से रुड़की दूर है, तो हम लोग शाम को निकले, रात में वहाँ पर होटल में रुके, अगले दिन मॉर्निंग में सवेरे तैयार वैयार होके कॉलेज के गेट पे पहुँच गए। और फिर उसके बाद जब कॉलेज पे पहुँचे तो देखा कॉलेज में सन्नाटा टाइप का था, पहला कॉलेज देहरादून यूनिवर्सिटी था, उस पे पहुँचे। तो वहाँ पे हमें पता लगा कि आज तो उत्तरांचल का फाउंडेशन डे है, पहला आ, साल था उत्तरांचल बना था और देहरादून उसकी कैपिटल था, तो पूरे उत्तरांचल की छुट्टी थी। और ये प्लान में हमारे था ही नहीं, हमने ये सोचा ही नहीं था। तो अब ये बहुत ज्यादा धक्का लगा। अभी तो वैसे ही मैं इतनी बुरी तरह से परेशान था कि यार लाइफ में पहली बार कुछ ऐसा इवेंट हुआ है और वो मेरी कमी की वजह से, मेरी गलती की वजह से, मेरी कमजोरी की वजह से मैं उसमें दोबारा फेल हो गया। पहले से ही फेल होता जा रहा था और अब मैं एक बार दोबारा फेल हो गया, तो मैं बहुत ज्यादा पेनफुल था। तो फिर क्या करें, कुछ नहीं कर सकते थे। अब ऐसे चिल्लाना तो चालू कर नहीं दोगे कि कहा हो कहा हो, और चिल्ला भी लो, नाम तो पता हो <laughs> नाम तो पता हो ना, तब तो चिल्लाओगे। तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। <clears throat> तो डिमोरलाइज्ड, डिप्रेस्ड हालत में कुछ नहीं कर सकते थे। तो चलो फिर वापस चलो। अब वापस चलना, तो वापस चलने के लिए हम लोग वहाँ देहरादून में स्टेशन की तरफ गए। और स्टेशन की तरफ जब हम गए, मतलब आए तो हम लोग बस से थे लगभग 75 किलोमीटर से, और वापस जाते समय हम ट्रेन पकड़ के हमने सोचा कि वहाँ से चले जाएँगे। तो उस ट्रेन पकड़ने के लिए जब हम लोग स्टेशन पे गए तो वही ट्रेन जो इलाहाबाद से वहाँ जाती है रुड़की, वही रुड़की से देहरादून, सॉरी, देहरादून से इलाहाबाद वो वापस आती है, तो वो ट्रेन वहाँ खड़ी थी। तो मेरे साथ में मुझे मेरे फ्रेंड्स गए थे जो देहरादून के बारे में सारी चीज़ें जानते थे, तो उन्होंने कहा, मैंने बताया कि यही ट्रेन थी, इसी में हम लोग मिले थे, तो कहा कि जाके देख लो शायद वो तुम्हारा कहीं कोई इंतजार कर रही होगी टाइप ऐसे। तो मुझे भी लगा हाँ ऐसा हो सकता है। ग्यारह दिन बीत चुके हैं लेकिन फिर भी मेरे मन में ऐसा था कि शायद ऐसा हो सकता है। तो मैं ट्रेन में गया और पूरी ट्रेन छान मारी और कहीं कोई नहीं था, कहीं कोई नहीं था। वो ऐसे भी वो ट्रेन वहीं से चलने वाली होती है और लगभग डेढ़ घंटा भी बाकी ही था और वो कोई नहीं था। फिर मैं अपना प्लेटफॉर्म पे आके बैठ गया, मेरे फ्रेंड्स ऑलरेडी वहां पर बैठे हुए थे और कुछ नहीं, और कुछ नहीं, अब सब कुछ खत्म हो चुका था टाइप, इस तरह की सिचुएशन थी। और पूरी तरह से हालत मेरी, मतलब स्थिति ये थी कि बस आंखों से आंसू नहीं निकले थे, बाकी सब कुछ हो चुका था, वो वाली स्थिति में मैं जा चुका था। फिर मेरे फ्रेंड्स मुझको समझा रहे, अरे तुम इतने स्मार्ट हो यार, तुमको तो और भी बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, ये वो किसी तरह से करके मुझको, क्योंकि उनको ये लग रहा था कि अगर इसको नहीं ठीक किया गया तो ये कुछ इसके साथ उल्टा सीधा हो जाएगा, उस तरह की स्थिति में मैं आ चुका था। तो फिर मुझको कहते थे वो देखो सामने देखो, शायद उन्हीं में से कोई ना हो, ऐसे ऐसे करके दिखाते रहते थे मुझे। तो जब वो बोलते थे कि देखो शायद वो उनमें से कोई ना हो, तो उनमें से तो कोई नहीं था, लेकिन जिस प्लेटफॉर्म पे की सीट पे ये लोग बैठे थे और बीच में मैं आके बैठ गया, उसी के बैक साइड पे वो लोग थे, उसी के बैक साइड की सीट पे वो लोग थे। और इस तरह से ग्यारह दिन के बाद मैंने उसको दोबारा ढूंढ लिया। तो वो कहते हैं ना कि जब आप किसी चीज को तहे दिल से चाहते हो तो सारी कायनात आपको उससे मिलाने के लिए लग जाती है। तो ये इवेंट मेरे साथ हुआ है ग्यारह दिन के बाद, इतना बड़ा कदम उठाना कि इस तरह से कॉलेज में सारे स्टूडेंट्स को, मेरे बैचमेट्स को पता था कि ऐसा ऐसा कुछ हुआ है और ये मैं ऐसा काम करने जा रहा हूँ, और मैंने ऐसा कदम उठाया और उस कदम को उठाया, और आज मेरी उससे शादी भी हो चुकी है, वो मेरी वाइफ है। तो कहने का मतलब ये है, पॉइंट is कि अगर आप एफर्ट लगाते हो तो आपको नहीं पता कि रिजल्ट क्या आने वाला है, लेकिन आप अगर अपनी तरफ से एफर्ट लगा गए और सही से लगा गए तो जो कुछ भी होगा, आप कभी भी फर्दर उस चीज को लेके आपके अंदर गिल्ट नहीं आएगा कि यार मैंने कोशिश की होती तो शायद ऐसा नहीं होता। ठीक, तो इसलिए लाइफ में हमेशा इस बात को याद रखो, हमेशा याद रखो कि या तो काम करो ही मत, और या तो करो तो अपनी तरफ से जो मैक्सिमम एफर्ट लगा सकते हो वो लगाओ। ये मैं हमेशा बच्चों को ये सिखाता हूं और इसीलिए कहानी सुनाता हूं। और ये ट्रू स्टोरी है, मतलब इसको कहानी मत समझना, ये मेरे साथ की इवेंट है ये, और ऐसा ऐसा हुआ। और इसके अलावा और भी बहुत सारे इवेंट्स हुए।